गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, I hope आप सभी अच्छे होंगे और आने वाली एग्ज़ाम की तैयारी में लगे हुए होंगे। और आज सुबह न्यूज़पेपर की कटिंग आपने देख ली होगी और ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ यही है कि न्यूज़पेपर में कोई चीज़ आए ना आए, आप निरंतर अपनी तैयारी करते रहिए। एग्ज़ाम में मई में बताया जा रहा है, करनाल और कुरुक्षेत्र के सेंटर की बात की गई है और ये भी कहा गया है कि कुछ एच सी एस की भर्ती के चलते कुछ एग्ज़ाम है ना वो थोड़े से आगे हो सकते हैं, लेकिन एक दो एग्ज़ाम को छोड़कर सभी एग्ज़ाम अपने टाइम पर होंगे। और इस टाइम बहुत से बच्चे नेगेटिविटी फैलाने वाले जो आपको नेगेटिव करना चाहते हैं वो यही कहेंगे कि एग्ज़ाम नहीं होगा। देखो, सभी एक नवंबर तक ये कह रहे थे ग्रुप सी का एग्ज़ाम नहीं होगा, फिर भी हुआ ना चार और पाँच को तो एग्ज़ाम होगा। एनटीए अगर चाहे तो कभी भी एग्ज़ाम में ले सकता है। निरंतर तैयारी करते रहिए। मैं हमेशा से एक ऐसा टीचर रहा हूँ जो कहता है कि आप चाहे GK by Pardeep sir या धुरीना से पढ़िए या ना पढ़िए, आप हरियाणा में किसी भी चैनल से पढ़ रहे हो, किसी भी ऑनलाइन ऑफलाइन अकेडमी में पढ़ रहे हो, लेकिन हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है आप जॉब लग जाओ, क्योंकि ये दुनिया है, ये खैरियत नहीं हैसियत पूछने वाली दुनिया है। तो लगे रहिए और अपनी तैयारी बेहतर करते रहिए। और धुरीना पर सभी जो ग्रुप सी मेंस के सभी बैच आ चुके हैं, स्टाफ नर्स का हो गया और ए एन एम का हो गया, एम पी एच डब्ल्यू का हो गया, सभी प्रकार के बैच जो छः हज़ार प्लस की भर्ती आपकी ए एल एम वगैरह की भर्ती है, वो सभी टेक्निकल और नॉन टेक्निकल बैच आप धुरीना पर लाइब्रेरियन का भी रहेगा। चौहत्तर नौ सौ अठहत्तर four double zero four seven पे कांटेक्ट करके बैच ले सकते हैं सात अप्रैल तक ऑफर के साथ। और मैं फिर कहता हूँ, बैच से सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है, सिलेक्शन होगा आपकी मेहनत से। हाँ, बैच में मेहनत की गारंटी है, सिलेक्शन तो आपकी मेहनत से ही होगा। जितना टाइम आप स्टडी पर देते हो उतना टाइम में आप बाद में रिवीजन पर भी लगाए, तब जाकर सिलेक्शन ज़रूर होगा। कहीं से भी पढ़िए, लेकिन सिलेक्शन लेने के बाद है ना, जो लाइफ होगी ना वो बिल्कुल अलग ही रहेगी। आज संडे था, घर था, तो मैंने सोचा कि बच्चों के लिए ये वीडियो बना दी जाए। और कल से आपकी जो डिज़ास्टर मैनेजमेंट की क्लास है और आपकी हरियाणा जीके की क्लास आपको मिलनी शुरू हो जाएगी। और वही कहूँगा, पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, मेहनत का कोई अल्टरनेट नहीं है। जो टीम धुरीना पर जो पूरी टीम है, और कुछ बच्चे कहेंगे क्या सिलेबस इतने कम टाइम में हो पाएगा, साथ में पूरा रिकॉर्डेड डाला है और पूरा लाइव आपको एग्ज़ाम से पहले करवा दिया जाएगा। यही इन्फॉर्मेशन थी और करनाल और कुरुक्षेत्र में आज की ये ताज़ा खबर थी। तो देखो, मैं तो यही कहता हूँ, मेहनत करने वालों को मत सिखाओ कि क्या सुकून होता है, मजबूरियों का वो रोना नहीं रोते जिसमें जीत का जुनून होता है। Thank you बच्चों, लव you all. पढ़ने वाले बच्चे का सिलेक्शन ज़रूर होगा, ज़रूर होगा। Love you all.